डरपोक सास बहू जिगर और बलराज अपने अपने आफिस के लिए निकल जाते हैं जिसके बाद तानिया और उसके सास गर के काम में बिजी हो जाती है तब ही रसोई में से तानिया की चिल्लानी की आवाज आती है उइ बाँ बचाओ रे बचाओ रे प्रेज़ से तानिया की आवाज सुनकर उसकी सास भी वहां आ जाती है. अरे क्या हुआ? और इस तरह स्लेब पर चड़ कर क्यों बैठी हो? उस चिपकली की वज़य से. है? चिपकली? अरे कहा है चिपकली? ऐसा बोलते हुए तानिया की सास भी डर कर स्लेप पर चड़ जाती है अरे जब इन छिपकलियों को गुमने के लिए हमने दिवार और छट दी है फिर ये हमारे गुमने की जगह पर क्यों उतर आती है इस पर सास डरते हुए स्लेप पर बैठी बैठी ही छिपकली को भगाने की कोशिश करती है अरे हाँ हाँ छोटी सी ही सही छिपकली तो है तो तुम ही भगा दो ना तानिया के सास उसे स्लेप से नीचे गिरा देती है जिस पर छिपकली तो डर कर भाग जाती है लेकिन दोनों सास पहु के बीच टॉब एंजरी वाला खेल शुरू हो जाता है आपने मुझे धका क्यों दिया मुझे कुछ हो जाता तो अगर वह मुझे खा जाती तो अरे छिपकली थी डाइनोसान नहीं हाँ सिर्फ छिपकली ही थी और आपको उससे डर नहीं लगता तो खोद क्यों नहीं भगा दिया अरे तेरे होते हुए अगर मुझे काम करने पड़े फिर बहु होने का फाइदा क्या है इसी तरह सुबह से शाम हो जाती है जिगर और बलराज भी ऑफिस से घर वापस आ जाते हैं लेकिन सास बहु की तू तू मैं में ख़त नहीं होती हम आज इस सभा का मुद्दा क्या है मम्मे ने मुझे छिपकली के सामने फेग दिया और वा मेरे डर पोक मुझ पर तीस सास से शेरनी जैसे हुकम चला रही हो और एक चिपकली से डर गई इस पर दोनों बाप बेटे हसने लगते हैं जिसे देखकर सास बहु एक दूसरे की शकल देखते हुए अब अपनी लड़ाई भूल कर उन से लड़ना शुरू कर देती है अरे आपना ज्यादा बत्तिसी ना दिखाओ नहीं तो शेरनी के एक पंजे से बत्तिस के बत्तिस दाथ बाहर निकला आएंगे अपनी मा के इस बात पर अब जिगर अपने पापा को देखकर हसने लगता है अरे क्यों पापा आ गया स्वाद अभी आपको भी आएगा स्वाद इस पर घर में सास बहु ड्रामा बंध होकर पती-पत्नी नाटंकी शुरू हो जाती है जिस पर तानिया से कहा सुनी के बीच जिगर अचानक चिलाते हुए कहने लगता है कौकरुच इतना पना कौकरुच कौकरुच का नाम सुनते ही दोनों सास बहु सारी लड़ाई भूल कर फुदक से कूद कर पास रखे सोफे पर चट जाती है अरे कहा है अरे कहा है कमबक्त अरे उसे भगानी की जगह अनाउंस्मेंट तो ऐसे कर रहा है जिससे बारा चालिस की आकरी लोकल है छूटनी नहीं चाहिए अरे भलाई का तो जमाना ही नहीं है ठीक है भई अब मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा कि आपके पीछे भी एक बहुत बड़ा कौकरुच बैठा है जिगर की बात पर एक बार फिर दोनों डर से उचल जाती है जिसके बार जिगर और बलराज इसी तरह कभी कौकरुच तो कभी छिपकली का नाम लेकर उन्हें परिशान करते रहते हैं अकली सुबर ये दोनों हमारे डर का ऐसे मजाग बना रहे थे जैसे खुद कभी किसी चीज से ना डरते हो ये जिगर ना बचपन में तो चीटी से भी डर जाता था पर मम्मी उन्हें डराने के लिए मैं चीटी तो नहीं पकड़ सकती आरे पागल वारत इतना बड़ा होकर क्या वो चीटी से डरेगा मतलब हमें बदला लेने के लिए कुछ अलग सूचना पड़ेगा अरे वाह क्या ब्राइंड न्यू न्यूज दी है और सोचो अब दोनों बहुत देर तक जिगर और बलराज को डराने के लिए अलग-अलग तरीके सूचती है पर किसी भी अंजाम तक नहीं पहुच पाती जिस पर तानिया की सास उससे कहती है हम उन्हें नहीं डरा सकते पर अपना डर तो खत्म कर ही सकते है न अगर हमारा डर खत्म हो जाएगा तो फिर वो अपने मज़े के लिए किसे डराएंगे सास की बातों से डरते हुए भी वो दोनों अपने डर को खत्म करने के मिशन पर लग जाती है जिसमें पहला कौक रोज सामने आती ही वो डर कर भाग जाती है हमसे ना हो बाई मम्मी इससे आप ही निप्टो न अरे क्या आप निप्टो साहत चल नहीं तो तेरे उपना छिपकली गिरा दूंगी हाँ बस हाँ पहले छिपकली पगड़ कर तो दिखाओ अरे यार चल ना इस पर दोनों भगवान का नाम लेते हुए एक वाइपल लेकर कौक रोज के पास जाकर डरते डराते उसे भगा देती है जिसके बाद उनमें थोड़ी हिम्मत आती है और वो दिन बदीन एक एक कर अपने हर डर पर काबू पाने लगती है कुछ हफतो बाद वाँ ममी आइडिया तो मस था अब कौक रोज हो या उसका बाप मैं किसी से नहीं डरती अरे शापाश और मैं छिपकली हो या उसका पूरा गैंग सबके चखके छुड़ा दूगी पर ममी जी उससे पहले किसी को सबग सिखाना है उसी रात जब बलराज और जिगर टीवी देख रहे होते हैं तो दोनों सास बहु प्लान बनाकर छुपके से उन पर नकली छिपकली और कौकरज फैंक देती है जिससे देखते ही वो दोनों अपनी जगह से उचल खड़े होते हैं अरे मा चिपकली कहां से आ गई? अब इस कौकरोज को मेरे उपर से हटाओ ना अरे क्यों बेटे? कैसे मा याद आ गई? जब मा को डर लग रहा था तब तो बहुत खिल्ली उड़ा रहे थे ससूर ची कौकरोज से तो हम जिससे टेर पोग डरते हैं फिर आज आपको क्या हुआ? दोनों हस्ते लगती है जिससे जिगर और बलराज को भी उनकी गलती का एहसास होता है